जब हम खेती किसानी की बात करते हैं तो आपके जहन में जो तस्वीर उभरती है वो तस्वीर होती है हल चलाता हुआ किसान, ट्रैक्टर चलाता हुआ किसान, हाथों से खाद या बुआई करता हुआ किसान। लेकिन अत्याधुनिक माहौल अब हुआ है कृषि को लेकर भी। Drone Didi scheme एक ऐसा स्कीम जो कृषि को अत्याधुनिक बनाने जा रहा है। देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ साथ तस्वीरें जो हम दिखा रहे हैं उसके जरिए आपको भी हैरानी होगी कि पीएम इन तस्वीरों में क्या देख रहे हैं, पीएम ड्रोन के जरिए क्या देख रहे हैं। दरअसल साल 2022 में केंद्र सरकार की एक ऐसी योजना आती है Drone Didi scheme, जिसके लिए बजट की राशि रखी जाती है 500 करोड़ और इसके लिए देश की तमाम ऐसी महिलाओं को कृषि के लिए ट्रेनिंग दी जाती है, शिक्षित किया जाता है, ट्रेन किया जाता है जो ड्रोन के जरिए खेती करे। वाकई आपको ये हैरान करने वाली बातें लगेंगी, ले, लेकिन जो हम तस्वीरें दिखा रहे हैं उसमें दरअसल हम वही दिखा रहे हैं। आज Drone Didi scheme के जरिए देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 1000 दीदियों को दिया है ड्रोन और ये वो ड्रोन है जो महिलाएं इसके जरिए खेती करेंगी। यानी जो आप तस्वीर देख रहे हैं उसमें साथ-साथ आप देखते चलिए कि इन तस्वीरों के जरिए खेतों में बीज ड्रोन के जरिए, खाद गिराया जा रहा है ड्रोन के जरिए और निगरानी भी की जा रही है ड्रोन के जरिए। अमूमन आपने जो पुरानी कृषि पद्धति देखी होगी, पुरानी खेती किसानी की जो तस्वीरें आपने देखी होगी, उसमें अमूमन कई ऐसे देश के फसल हैं जिसको हम नीलगायों से बचाने के लिए या आवारा पशुओं से बचाने के लिए किसान क्या करते हैं, अपने खेतों में जाकर एक मचान नुमा एक जगह तैयार करते हैं और वहां से अपने खेत की रखवाली करते हैं। लेकिन हाईटेक कृषि पद्धति और प्रक्रिया क्या है, उसमें है कि आप ड्रोन के जरिए निगरानी रख सकते हैं, इस पूरी प्रक्रिया पे नजर रख सकते हैं और यही किया है देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूरगामी सोच ने। दरअसल कृषि को हाईटेक बनाने के लिए बीते कई सालों से बहुत कोशिश की जा रही है और जब भी कृषि को लेकर जो बजट तैयार की जाती है उसमें इस, इन बातों का भरपूर ख्याल रखा जाता है। और यही ये तस्वीरें साथ साथ बता रही हैं, ये तमाम जो महिलाएं आपको दिख रही हैं दरअसल बाकायदा इन्हें ट्रेनिंग दी गई है पूरी तरीके से ड्रोन के मूवमेंट पे नजर रखना, ड्रोन को अपने से कंट्रोल करना और इसके जरिए खेती करना। यानी लहलहाते ये फसल की जो तस्वीरें आप देख रहे हैं इसमें बड़ी भूमिका है आज की तारीख में ड्रोन की। तो अभी तो ये शुरुआत है। पीएम ने मन की बात के जरिए भी इसका जिक्र किया था कि आने वाले वक्त में वो ड्रोन भी देने वाले हैं और आज इसकी शुरुआत हो चुकी है। ये सिर्फ सिलसिला 1000 तक सीमित नहीं रहने वाला है, यानी आज 1000 दीदियों को ड्रोन दी गई है, लेकिन आने वाले वक्त में ये जितना कारगर होते जाएगा देश के अलग-अलग हिस्सों में, अलग-अलग राज्यों में जहां इसकी जरूरत पड़ रही है, जहां भी लगे कि हाँ इससे वाकई खेती किसानी में बहुत मदद मिल रही है, तो इन ड्रोन को उन जगहों पे भी ले जाया जाएगा। अमूमन हमने देखा है कि देश के अलग-अलग राज्यों में जहां भी महिलाएं बेहतर कदम उठाती है, चाहे वो जिस क्षेत्र की महिलाएं हों, उसको प्रोत्साहन राशि दी जाती है, पीएम उनकी सराहना करते हैं और कई बार अवार्ड्स भी दिए जाते हैं। आज भी हम यही देख रहे हैं तस्वीर आपको कि ये ड्रोन उड़ाती जो महिलाएं हैं, इन्हें वाकई किसानी में और आगे लाया जा रहा है और ये कहा जा रहा है कि वो किसी भी सूरत में किसी से कम नहीं है और हाईटेक तरीके से खेती वो भी कर सकती है। तो आने वाले वक्त में आपको भी ऐसी तस्वीरें अपने आसपास के खेतों में देखने को मिल सकती है, जहां पे ड्रोन से निगरानी की जाएगी, ड्रोन से बुआई होगी और ड्रोन से ही खाद भी दिए जाएंगे खेतों में।